नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम दो डॉग्स के बीच में एक ज़बरदस्त बैटल देखने जा रहे हैं जिनका नाम है rottweiler और डोबरमैन पिंशर। दोनों ही डॉग ब्रीड्स को गार्ड डॉग्स और इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड की कैटेगरी में रखा जाता है और दोनों ही डॉग्स लोगों के बीच काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं, लेकिन दोनों ही डॉग्स की अपनी अपनी खासियत है। तो आज rottweiler और डोबरमैन में से कौन इस मैच को जीतेगा ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और अगर आप एक डॉग लवर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ वाले घंटे को भी जरूर दबा दें। लेकिन rottweiler vs doberman की बैटल को शुरू करने से पहले इन दोनों की थोड़ी बेसिक हिस्ट्री जान लेते हैं। Let's begin the match. Round 1, life span. बात करें दोनों ब्रीड के लाइफ स्पैन की तो rottweiler का लाइफ स्पैन 8 से 10 साल तक का होता है, जबकि डोबरमैन का लाइफ स्पैन 10 से 13 साल का होता है। तो डोबरमैन डॉग्स लगभग 2 साल ज़्यादा जिंदा रहते हैं। तो 1 point goes to Doberman Pinscher. Round 2, intelligence. देखा जाए तो दोनों ही डॉग ब्रीड्स इंटेलिजेंट डॉग्स की कैटेगरी में आते हैं और अगर इन दोनों डॉग ब्रीड्स को बचपन से ही अच्छे से ट्रेन किया जाए तो ये दोनों ही डॉग ब्रीड्स हर काम को एकदम अच्छे से और कॉन्फिडेंटली करती हैं। और आपको यह बात जानकर काफ़ी ज़्यादा हैरानी होगी कि rottweiler और डोबरमैन डॉग्स को मोस्ट इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड्स की लिस्ट में रखा जाता है। तो इंटेलिजेंस के मामले में इन दोनों को एक एक पॉइंट दिया जाता है। Round 3, affectionate with family. कुछ डॉग ब्रीड्स अपना डिसीजन खुद लेने की सोचते हैं, फिर चाहे उनको सेम पर्सन ने ही ट्रेन किया हो, फिर भी उनका फैमिली के साथ एक बॉन्ड नहीं बन पाता है। लेकिन डोबरमैन और rottweiler दोनों ही डॉग ब्रीड्स अपनी फैमिली और ओनर के लिए काफ़ी ज़्यादा लॉयल और अफेक्शनेट होते हैं। तो ये राउंड भी टाई होता है और 1 point goes to both dog breeds. Round 4, health. कुछ डॉग ब्रीड्स को ठीक से ब्रीड नहीं किया जाता है और डोबरमैन को 1890 में डोमेस्टिकली ब्रीड किया गया था, इसलिए डोबरमैन पिंचर को कुछ हेल्थ इश्यूज होते हैं, जबकि rottweiler काफ़ी ज़्यादा पुराने डॉग ब्रीड्स में से एक है और डोबरमैन से काफ़ी ज़्यादा हेल्दी ब्रीड है। तो 1 point goes to Rottweiler. Round 5, adapt well in apartment living. According to the various stats and research, दोनों ही डॉग ब्रीड्स एक्टिव और लार्ज साइज डॉग की कैटेगरी में आते हैं और दोनों ही डॉग ब्रीड्स को रोज़ काफ़ी एक्सरसाइज करवाने की ज़रूरत होती है, इसलिए दोनों ही डॉग ब्रीड्स अपार्टमेंट डॉग्स बिल्कुल भी नहीं है। तो ये राउंड टाई होता है and 1 point goes to both the dog breeds. दोस्तों, अगर आपको अभी तक की बैटल पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Round 6, kids friendly. देखा जाए तो rottweiler और डोबरमैन दोनों को ही बच्चों से दूर रखा जाता है क्योंकि ये दोनों ही डेंजरस और एग्रेसिव डॉग ब्रीड्स में से एक हैं और अगर इन दोनों को बच्चों से जरा सा भी खतरा लगता है तो ये उनको काट सकते हैं। लेकिन कंपैरिजन करें इन दोनों डॉग ब्रीड्स का तो rottweiler डोबरमैन से ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं और बच्चों के साथ आराम से रह सकते हैं और अगर इनको ठीक से ट्रेन किया जाए तो ये बच्चों के साथ आराम से रह सकते हैं। तो इस राउंड का विनर है rottweiler. तो 1 point goes to Rottweiler.
Round 7, friendly towards dogs and other pets. दोनों ही डॉग ब्रीड्स काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव हैं और दोनों ही अदर पेट्स और डॉग के साथ रहना पसंद नहीं करते हैं। पर rottweiler को लिव स्टॉक को गार्ड करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तो rottweiler अदर पेट्स और डॉग के साथ काफ़ी फ्रेंडली रह सकते हैं अगर उनको ठीक से ट्रेन किया जाए। इस राउंड का विनर है rottweiler. तो 1 point goes to Rottweiler. Round 8, good for the first time owner. कुछ डॉग ब्रीड्स को संभालना काफ़ी ईजी होता है क्योंकि उनको ट्रेन करना काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है अदर डॉग के कंपेरिजन में। लेकिन इंडिपेंडेंट थिंकिंग वाले और अग्रेसिव डॉग्स को ट्रेन करना फर्स्ट टाइम ओनर के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। इसलिए as a first time owner अगर आप एक डॉग लेने की सोच रहे हैं तो rottweiler को बिल्कुल ही अवॉइड करें। लेकिन इस मामले में डॉबरमैन एक बेटर चॉइस हो सकती है अगर आप उनको बचपन से ही अच्छे से सोशलाइज और ट्रेन करें तो। इस राउंड का विनर है Doberman Pinscher. तो 1 point goes to Doberman. Round 9, easy to groom. दोनों ही डॉग ब्रीड्स को ग्रूम और मेंटेन करना काफी इजी होता है क्योंकि दोनों के हेयर्स शॉर्ट और शाइनी थिक कोट वाले होते हैं। यहाँ तक कि आप ये बोल सकते हैं कि दोनों की बॉडी लीन होती है, इसलिए शेडिंग सीजन में इनके बाल भी कम झड़ते हैं। तो ये राउंड टाई होता है और 1-1 point goes to both the dog breeds. Round 10, easy to train. दोनों ही डॉग ब्रीड्स को ट्रेन करना एक डॉग ट्रेनर के लिए इजी टास्क नहीं है अगर उन्हें बचपन से ट्रेन और सोशलाइज नहीं किया जाए तो। लेकिन बात करें इन दोनों डॉग ब्रीड्स के कंपैरिजन की तो rottweiler के मुकाबले डॉबरमैन को ट्रेन करना ज्यादा इजी है। तो इस राउंड का विनर है डॉबरमैन। तो 1 point goes to Doberman. Round 11, weather condition. यह दोनों ही डॉग ब्रीड जर्मनी ओरिजिन के हैं और दोनों के पास ब्लैक कलर का डबल कोट फर है, जिसकी वजह से वह खुद को गर्म रख पाते हैं। लेकिन डॉबरमैन डॉग्स को ज्यादा कोल्ड वेदर सहन नहीं होता है। वहीं दूसरी तरफ rottweiler एक कोल्ड वेदर डॉग ब्रीड है। बात की जाए हॉट वेदर कंडीशन की तो rottweiler डॉग को ठंडा और गर्म वेदर आराम से सूट कर जाता है। इस राउंड का विनर है rottweiler. 1 point goes to Rottweiler. Round 12, energy levels. दोनों ही डॉग ब्रीड्स को पावरफुल डॉग्स कहा जाता है और दोनों ही डॉग्स को ट्रेनिंग और खेलने के लिए ज़्यादा स्पेस चाहिए होता है, अदरवाइज इनके ऑनर्स को काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। बात करें इनके एनर्जी लेवल्स की तो rottweiler डॉग्स का एनर्जी लेवल काफ़ी ज़्यादा हाई होता है और rottweiler डॉबरमैन के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं। तो इस राउंड का विनर है rottweiler. तो 1 point goes to Rottweiler. Round 13, tolerates being alone. Rottweiler dogs को अकेला रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है और उन्हें अपने साथ कोई ना कोई चाहिए ही होता है और उनको घर में अकेले छोड़कर जाना काफी ज्यादा खतरनाक साबित हो सकता है क्योंकि rottweiler अकेले में काफी ज्यादा अजीब फील करते हैं, जिसके कारण वे काफी ज्यादा डेंजरस और एग्रेसिव हो जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ डॉबरमैन अकेला रहना थोड़ा टॉलरेट कर लेते हैं और वह आराम से 10 से 12 घंटों तक घर में रह सकते हैं। तो इस राउंड का विनर है Doberman dogs. तो 1 point goes to Doberman Pinscher.
तो इसी के साथ आज का मैच यहीं पर खत्म होता है। तो आज के इस मैच में rottweiler को 9 पॉइंट्स मिलते हैं जबकि डोबरमैन को 8 पॉइंट्स मिलते हैं। तो आज के मैच को rottweiler ने 1 पॉइंट से जीत लिया है। तो आपके हिसाब से इन दोनों में से कौन सी डॉग ब्रीड बेस्ट है, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और अगर आपको यह वीडियो rottweiler vs doberman पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.